आज मैं बनाऊंगी हरी मिर्च का बहुत ही जल्द बनने वाली अचार तो हरी मिर्च को हम अच्छी तरह से धो दिये हैं और अब इसे हम एक तोलिया पे रखके इसे हम पोछ लेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी पानी कांस न रहें तो आप इसे अच्छी तरह से पोछ तो अब इसे हैं बीत से चीरा लगा लेंगे इस तरीके से नीचे से आप इसे ज्वाइंधी रखेंगे और इसे इस तरह से हम चीरा लगा लेंगे यह बहुत स्वाधिष्ट अचार बनता है और बहुत जल्द बन जाता है यह देखिक इस तरीके से हमें सारे मिर्च में बीच से कट लगाना है तो इस तरीके से सारे मिर्चे में हम हम इस बीच से कट लगा दिये हैं तो इसी तरीके से आप सारे मिर्च में बीच से कट लगा दिजेगा लेकिन नीचे से इसे जोईंड ही रखिएगा तो चलिए बनाते हैं ये स्वादिस्ट और बहुत जल्द बन जाने वाली मिर्च का अचार गयस पे कडाही चड़ा दिये हैं और अब इसमें हम डालेंगे तेल और अब ये मिर्चा को डालके हम इसे 2-3 मिर्च मीडियम फ्लेम पे तल लेंगे हमें मिर्च को ज्यादा फ्राई नहीं करना है बस हलका सह मौर करेंगे और ये बहुत ही स्वादिस्ट बनता है इंस्टेंट हरी मिर्च का अचार जैसे कि आप धाबा जाते हैं और आपको छोले भटूरे में मिर्च का खाने के लिए बिल्कुल वैसा ही अचार है ये ये ब सुनेहरा नहीं करना है इसे बिल्कुल इसी तरीके से और अब इसे हम निकाल लेते हैं इसे निकाल कर एक प्लेट में रख लेंगे हम तो ये हडी मिर्च को हम तल के निकाल लिए हैं और यहां लिए हम कुछ मसाले धनिया पौडर, हल्दी पौडर, काला नमक, सफेद नमक, आमचूर पौडर तो अब इस मिर्च में हम यह मसाले मिला लेते हैं तो यह हल्दी पौडर, धनिया पौडर, काला नमक, सफेद नमक और यह चाट मसाला लाल मिर्च पॉडर हम नहीं लिए हैं क्योंकि हर मिर्च तो ऐसे ही तीखा होता है तो अगर आपको लाल मिर्च पॉडर पसंद हो तो आप इसमें मिला सकते हैं नहीं तो आप इस तरीके से बनाईए बहुत ही जल्द बन जाने वाला अचार है ये हमारा और स्वाद इतना कि आप इसे डेली बना कर खाएंगे और ये अचार ऐसा है कि आप इसे दो से तीन दिन रख कर भी खा सकते हैं ये खड़ाब नहीं होगा ये बहुत स्वादिस्ट लगता है बिल्कुल ढाबे स्टाइल है ये मिर्च का अचार जैसा कि हम जाते हैं ढाबे में और हमें छोले भ भाने का भी स्वाद बढ़ा देगा ऐसा तीखा चटपटा हरी मिर्च का अचार है ये इसे हम इसमें निकाल लेते हैं ये चटपटा हरी मिर्च का अचार और ये तीखा वाला मिर्च है तो ये और भी टेस्टी लगेगा इसलिए हम इसमें लाल मिर्च पॉडर नहीं तो इस तरीके से आप जरूर बनाईएगा ये देखिए ये हमारा तीखा चटपटा हरी मिर्च काचार बिल्कुल ढाबे स्टाई बनके तयार है तो आभी इस तरीके से बनाईए खाईए इंजवाई कीजिए और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सेर सब सब्सक्राइब कीजिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद